आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशीफल पंचमी दिथी आरंब हो जाएगी नक्षतर आज का अनुराधा रानेवाई दिन के एक बे तक तदुपांद जेश्ठा नक्षतर आरंब हो जाएगा वरत्युहार में ऐसा कुछ नहीं है मित्रोंग आपको आज का पंचांग और भी विस्तार जानना है एक एक मुर्तोगाय में जानना है तो डिस्किप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुए वहाँ जाकर आप आज का पंचांग विस्तार पूप जान सकते हैं एक एक मुर्तोगाय में जान सकते हैं आज के संपून रासी फल के वीडियो में हम जानने वाले कुल 12 रासी फल का आज का रासी फल, साथ हम जाने के आज का सुब समय, असुब समय, दिसासूल, सुब खादे, रासी उनसर क्या खाद पर आसुब रहेगा, कौन सा रंग सुब रहेगा और लगी नमर क्या रहने वाल करों। उससे पहले आईए, हम सभी मिलकर, एक नज़त डालें , आज के ग्रहों के स्तिति पर, क्योंकि ग्रहों की स्तिति पर ही पूरा का पूरा का रासी फ्ल नहया भड़ करता है आज बुद्ध राहु दोनों एक साथ मेस रासी में, सुक्र विर्ष रासी में, मंगल मिथम रासी में, केदु तुला रासी में, चंदरमा विश्ची रासी में, सनी कुम रासी में, सूरी और गुरु दोनों एक साथ मीन रासी में विराजित है तो नी सभी ग्रहों का मिरादला हाल आज के रासी फ़ल में हम जानेंगे तो आईए बात करेंगे पहली रासी मेसासी की मेसासी मेसासी में चंद्रमा आठ्वें स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप मेसासी के जातकों के व्यक्तित में निखार आ सकता है आत्मिस्वास में बढ़ोतरी हो सकती है आज किन अपने विव्यक्तित पर विशेश तोर पर ध्यान दें आज किन अपने गुस्से पर भी नियंतन रखें किसी से वाद व्याद में तो बिल्कुल भी ना परें परोशियों तो छोटे भाई बहनों से समन्द मधूर रखने का प्रयास करें घर से जब भी बाहर निकलें अपने वाहन को नियंतन में चलाएं धीरे चलाएं आज लराई जगरे के साथ साथ दुरुघटना के भी योग बन रहें तो आपको थोड़ा समल कर रहना होगा आज किन जब भी घर से बाहर निकलें तो वीडियो के अंत में बताएगा सुब खाद्य को खाकर ही निकलें ताकि घर से बाहर किसी प्रकार के दुरुघटना या लराई जगरे का सामना तो आपको बिल्कुल भी ना करना पड़े वियापार और धन की बात करें तो आई की दिश्टी से आज किन आपके लिए सामाणने रहने वाला है फिर भी अपने व्यापार पर ध्यान दें और फिचूल घर्चि से बिल्कुल बचें विद्यार्थी की बात के द विद्यारथियों के लिए आज का दिन सामानने से थोड़ा कम रहेगा विद्यार्थी अपने मन को भटकने से बचाएं आज आपका मन पेक्षाकरित ज़्यादा चंचल रह सकता है स्वास्त की बात करें स्वास्त से समंदित कुछ परेशा नहीं आपको आ सकती है मानसीक तनाव रह सकता है किसी प्रकार की चिंता रह सकती है प्रेम समंद की बात के जीवन साथी साथ सामन जस्य बना के रखने का प्रयास करें जीवन साथी से मन मोटाओ होने की संभावना बन रही है तो आपको ही अच्छे समंद बना के रखने का प्रयास करना चाहिए आज की नगर दही खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग क्रीम कलर लगी नमबर रहने वाला तीन बात करेंगे वरिशरासी की वरिशासीम चंद्रमा साथमें स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब विशासी वालों जातकों के लिए आज कर दिन प्रसंदता से भरा हुआ रहने वाला है आज दिन भर में कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति आपको हो सकती है परिवार्जनों और सगे समंधियों में आपस में प्रियम और सद्भाव बना रहेगा ओफिस में सहकरिम्यों का सहयोग भी प्राप्त होगा तथा सरकारी कारियों साबको लाब भी मिलेगा आज किसी प्रियेजन से आपकी मुलाकात हो सकती है व्यापार और धन की बात करें तो आज पार्टनर्शिक के माध्यम से व्यापार में लाभ आपको हो सकता है सुसराल के पक्से से भी कुछ धन की प्राप्ति हो सकती है भूमी, प्रोपटी और मकान के सुख में विर्धी भी हो सकती है आपके व्यक्ति का सुख में विर्धी होगी आपकी आई में बढ़ोतरी भी होगी और बचत भी आपके आज बरती भी नजर आ रही है विद्यार्थी की बातकेद विद्यार्थियों के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है मेहनत करें उसका फल आपको जरूर बिलेगा स्वास्ति की बातकेद स्वास्ति के देश्टि से आज की आपके लिए अच्छा रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्ति का ध्यान जोड़ रखें प्रेम समंध की बातकेद आज दाम पत्ते जीवन की खुजियां बढ़ सकती है जीवन साथी के सहयोग से आपके काम बन सकते हैं प्रेम समंधों के लिए आज की बहुती अच्छा रहने वाला है आज की जोड ये जोड से बनीवी चीए खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग औरेंज कलर लकी नमर नौ रहने वाला है बात करेंगे मिथुन रासी की मिथुन रासी मचंद्रमा छटे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुत मिथुन रासी वालोग को आज संतान के तरब से थोड़ी चिंता रह सकती है अपने संतान का ध्यान रखें आपके अधिनस्त करमचारी और नोकरों का सहयोग आपको भरपूर मिलने वाला है हिम्मत और प्राक्राम आपका बना हुआ रहेगा व्यापारो धन की बात करेंगे तो आज का दिन आपके लिए काफी उनती दैग रहने वाला है आपकी उनती हो सकती है आएके नई स्रोध बनेंगे व्यापार में विल लाब होगा पैतिक संपत्ती का लाब आपको मिल सकता है दूबाव और फसाव और कोई धन्वी प्राप्त हो सकता है छोटे भाई बाहनों से सहयोग तथा लाब आपको मिल सकता है विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मध्यम रहने वाला है विद्यार्थियों की एक आगरता में कमी आ सकती है केरियर में संगर्ष की योग बन रहे हैं लेकिन संगर्ष के पच्चात सफलता मिलने की योग भी बन रहे हैं स्वास्त की बात करें, स्वास्त की देश्ट्री से आज के आपके लिए अच्छा रहने वाल है, फिर भी आपको अपने स्वास्त का ध्यान जोर रखने चाहिए प्रेम समंध की बात करें, प्रेम समंधों के लिए आज के लिए सामाने रहने वाल है अपने जीवन साथी का ध्यान रखें आने वाई दिनों की योजनाएं उनके साथ सेयर करें इससे आपके समन्द बहतर होंगे आज के चुकुन्दर खाएंगे तो आपके लिए सुप रहेगा आपके लिए आज का सुपरंग गुलावी रंग लखी नमर रहने वाला है साथ बात करेंगे अब करक रासी की करकरासीम चंद्रमा पांचमें स्थान में विराजित हैं जिसके प्रसुप करकरासी वालों के लिए आज का दिन आध्यात्मिक देश्टी से बहुत ही बढ़िया रहने वाला है भगवान की पूजा पाठ में आपको सफलता मिलेगी भगवान का आसिरवाद भी आपको प्राप्त होगा अपने से बड़े और गुरुजोनों का आसिरवाद आपको प्राप्त होगा कहीं तीर थियात्रा पे जाने के योग भी बन सकते हैं साथी साथ अच्छे समाचार की प्राप्ते भी होगी अगर कहीं मेहमान मन कर जाते हैं तो आपका स्वागत बहुत अच्छे तरीके से किया जाएगा मेहमान नवाजी का पूरा आनंद आप उठा पाएंगे मित्रों तथा बड़े भाई भानों के सहयोग से कैरियर में सफलता आपको मिल सकती है माता के स्वास्ते का भी आपको ध्यान आज रखना चाहिए व्यापार और धन की बात करें तो आपके भागे में व्यर्दी होगी आई के सुरूत बढ़ेंगे व्यापार में लाब होगा बड़े भाई भानों का सहयोगी प्राप्त होगा विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज कर दिन उत्तम रहने वाल है सफलता की प्राप्ति होगी जो विद्यार्थी परत्योगता परिक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें सफलता मिल सकती है स्वास्ते की बात के स्वास्ते के द्रिष्ठी से आज की आपके लिए सामाने रहने वाला है लेकिन अपने माता के स्वास्ते का ध्यान जोड़ रखें प्रेम समन्थ की बात के प्रेम समन्थों के लिए आज के दिन सामाने रहने वाला है जीवन साथ ही से हलकी नोग जोग हो सकती है लेकिन बाद में सब कुछ सामानने भी हो जाएगा आज के इन पाधाम खाएंगे तो आपके लिए सुप रहेगा आपके लिए आज का सुप रंग सुनाना रंग लगी नमबर रहने वाला नो बात करेंगे अब सिंगरासी की सिंगरासी में चद्रमा चोथे अस्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप सिंगरासी वालों के लिए आज का दिन रुके हुए कारी को फसे हुए कारी को बनाने वाला दिन है जितने भी आपके रुके वे फसे वे बिगरे वे काड़ी हैं उन सब को खत्म करने की कोसिस करें आज उनको खत्म करने में आपको सफलता मिलेगी मान समान में भी बिर्दी होगी पिता का सहयोगी प्राप्त होगा आपकी कुंडली से आपके संतान को सफलता की प्राप्ती होगी और उनके काड़ी भी बनेंगे साथ ही अपने गुसे पर नियंतन रखें परोशियों से, मित्रों से, सगे समंधियों से संबंध मधूर बनाने की कोशिस करें उनसे लराई जगरे की योगबन है तो तम यहीं रहेगा कि आप अपने आप पर ही नियंतन रखें किसी से लराई जगरा तो बिल्कुल भी ना करें व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में आज आपको हानी हो सकती है व्यर्त के और फिजुल खर्चों से आपको बचना चाहिए विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज के दिन खर्चिला रह सकता है आपको तो अपने फिजुल खर्चों पे नियंतन रखना ही चाहिए क्योंकि अभी आपकी कमाई भी नहीं है स्वास्त्र की बात करें तो प्रेम समन्दों के लिए आज के इन सामाने से कम रहने वाला है जीवन्साथी से वाधिवाद आपके हो सकते हैं तो आपको आज आपसी सामंझत से बना के रखना होगा आज के इन ब्राउन राइच यानी की पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग लाल रंग लकी नमबर 9 रहने वाला है बात करेंगे कन्या रासी की कन्या रासी के जातकों के लिए आज अचानक से धनलाब की योग बन रहे हैं मकान और घर बनने की योग भी बन रहे हैं व्यापारियों के लिए आज किन काफी लाबदाएक भी रहने वाला है आपके लिए आज अच्छे से योग भी बन रहे हैं अगर आज किन कुछ नया कारी आरम करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी लेकिन नया कारी आरम करने से पहले वीडियों के अंत में जोग जाने आज का सुब समय के हैं सुब समय में ही नया कारी आरम करें ताकि आपको सफलता के प्राप्ती निश्चित तोर पर हो विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज किन सामाने रहने वाला है अपने पढ़ाई पर ध्यान दे सफलता आपको इसी से मिलेगी स्वास्थ की बात के स्वास्थ के देश्ठी से आज के आपके लिए बढ़िया रहने वाल है आज आपका मन और सरीर दोनों स्वास्थ रहेगा बात केंगे तूलारासी की तूलारासी मचंदरमा दूसरे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप तूलारासी वालों के लिए आज का दिन खर्चीला रह सकता है धार्मिक कारियों पर और मांगलिक कारियों पर आपके खर्चे हो सकते हैं आपको कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ती भी हो सकती है। प्रसंता में विर्धियों की दिन बर खुश रहेंगे, आत्म समान से भी आपका दिनाल भड़ा हुआ रहेगा। हर जगा आपको मान समान मिलेगा जहां कहीं भी चाहेंगे। व्यापारो धन की बात के तो व्यापार करने वाले जातक आज थोरा समल कर रहें। अनावस्य खर्च आपके हो सकते हैं जिसका पूरा प्रभाव आपके व्यापार पर पढ़ेगा। विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आजकिन बढ़िया रहने वाला है, मा स्वरस्थी का अस्मन करें मेहनद करें, सफलता आपको जरूर मिलेगी, स्वास्त की बात के स्वास्त के दिश्टी से आजकिन आपके लिए मध्यम रहने वाला है, गैस से समंधित सम प्रश्चियाओं का सामना आपको करना पर सकता है तो अपने स्वास्ते का ध्यान जोड रखें प्रेम समंध की बात के दो दामपत्य जीवन की खुशियां बर्ण सकती है विवाह के लिए आपके प्रस्ताव आ सकते है नए समंधों की शुरुवात भी हो सकती है आजके निम् आजके अपने पराक्रम के बल पर और महत के बल पर अपनी आय में बरुद्रियोगी यात्रा के वियोग बन रहे है आपके लिए और यात्रा आपके सुब रहने वाली है व्यापार के लिए जीवन जीने के लिए आपको आज नए सही योगी भी मिल सकते है व्यापार औ धन प्रेम समंध की बात करें प्रेम समंधों के लिए आज की उत्तम रहने वाला है। प्रेम समंधों के लिए आज की उत्तम रहने वाला है। प्रेम समंध की बात करें प्रेम समंधों के लिए आज की उत्तम रहने वाला है। तो आपसी सामंध से बना के रखें। आज की उरेंज याने की संत्रा खाएंगे तब के लिए आज की बहुत ही बढ़ी हा रहने वाला है। आज आपको परिवार जनों का पूरा साथ मिलेगा खास करके छोटे भाई बानों से। आफिस में भी सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा आपको। आज की आपके लिए यात्रा की योग बन रहे हैं और यात्रा आपकी सुब रहने वाली है। पिता का भरपूर सहयोगी मिल सकता है आपको। व्यापार औधन की बात करें। तो मकर रासे के जोया तक भहतिक सुख सुधाओं की चीज़ें बेशते हैं। जैसे एलक्ट्रोइंस का कोई भी सामान, मुवाइल फोन, फ्रिज कप्रे द्यादी उनके लिए आज के बढ़िया रहने वाला हैं। उनके व्यापार में विर्धी होगी। कहीं अगर आपके पैसे बकाया हैं तो वहां से पैसे जोड मांगें। वहां से पैसे आपको मिल सकते हैं। विद्यार्थी की बातके विद्यार्थियों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाला हैं। मेनत करें उसका पूरा फल आपको जरूर मिलेगा। सवास्तklärी के दिश्डि 시 आज किन आपको बढ़िया रहने वाला है। सुबह सुबह अंकुरित अनाज खाएं इससे आपका पेट साप रहेगा और आप स्वास्ते भी रहेंगे प्रेम समंद की बात के प्रेम समंदों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाला है जीवन साथी के साथ कुछ खाली समय व्यतीत करें समंद इससे आपके और वियादा म भविसे के लिए आपको इस साकारात्मक योजनाज बना सकते हैं दूसरे सब्दों में कहें तो आज का बनायवा योजना आपको आने वाज दिनों में सफलता की प्राप्तिक करवा सकता है व्यापार औधन की बात के सभी प्रकार की भौतिक सुक्ष विधायें आपको मिले आर्थिक दिष्टि से आज किन आपके लिए बढ़िया रहने वाल है व्यापार में लाव होने की योग भी बन रहे हैं विध्यार्थी की बात के विध्यार्थियों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाल है अपने लक्ष को साधने के लिए विशे स्रणिती बना इससे आ प्रेम समंध की बात के प्रेम समंधों के लिए आज के इन सामाने रहने वाल है। जीवन साथी से आपसी सामन जस्से बना के रखे हैं। आज के इन ब्राउन राइश यानी की पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा। आपके लिए आज का सुबरंग सुनररंग लगी नम्मर रहने वाला है साथ, बात केंगे मीन दासी की, मीन दासीम चंदरमा नौवे स्थान में विराजित हैं, जिसके फ्रसुब मीन दासी वालों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाला है, आध्यात्मिक सुख मिलेगा पू इसमें भी सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा, तो अपने व्यापार पर ध्यान दें, विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज किन उत्तम रहने वाला है, मा स्वास्ति की किरपा पर बनी रहेगी, स्वास्ति की बात के स्वास्ति की दिष्ठी से आज आपके लिए बढ़िया रहने वाला है, लेकिन गैस से समंदित कुछ समस्य आपको रह सकती है तो बाहर के खाने से बचे हैं, इससे आपका स्वास्त स्वास्ति खराप हो सकता है प्रेमसंद की बात का एक प्रेमसंद्धों के लिए आज लिए ठीक ठा कहा जा सकता है जीवन साथ ही के मन में विश्वास बढ़ाने की कोशिस करें इससे आपके समन्द बहतर होंगे आज किन सेब घाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब लंग पी लारंग लकिन नमर रहने वाला है छे तो में तो यह तो थाज के 12 राशी का राशी फल अब जानेते हैं आज का सुब समय आज का सुब समय यानि की गुली काल रहने वाला है दिन के 1 बच का 28 बच लेकर दिन के 3 बच कर 33 मेर तक इस समय में को भी नया कारी आराम करेंगे उसमें आपको सफलतात लगेगी आज का सुब समय यानि की राहु काल रहने वाला है सुबह के 7 बच कर 37 मेर से लेकर सुबह के 9 बच कर 12 मेर तक इस समय में को भी नया कारी आराम करेंगे उसमें आपको औस अपलतात लग सकती है दिशासूल आज पूरो दिशा में किसी भी खास प्रियोजन से आतारम ना करेंगे आप आपको नुकसान हो सकता है और सुब खा देशा कुछ नहीं है क्योंकि आज सुम बार है दरपंदे करी आतारम करेंगे तो आपके कारी बनेंगे आज तो मैं तो ये दुधाज का संपून रासिपल कल के संपून रासिपल के लिए जो रहे हैं धर्मसिक्छा के साथ और देखते हैं धर्मसिक्छा जैमात दी